किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। इस वीडियो में हम गर्मियों में सोयाबीन की खेती के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं, हमने सोयाबीन की बुआई की है। गर्मियों के मौसम में अधिकतर किसान भाई सोयाबीन की खेती नहीं करते हैं, लेकिन सिंचाई वाले क्षेत्रों में आप गर्मियों में भी सोयाबीन की खेती कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमने किस प्रकार से सोयाबीन की बुआई की थी, किन खादों का प्रयोग किया था और यह वैरायटी कौन सी है, इस वैरायटी का क्या नाम है, इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, प्रति एकड़ उत्पादन कितना है। इस वीडियो में आपको सभी बिंदुओं पर पूरी जानकारी मिलेगी। आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे हम जब भी नया वीडियो अपलोड करें तुरंत आपको जानकारी मिल पाए। किसान भाइयों, जैसा कि आप ये हमारी फसल देख पा, देख पा रहे हैं, ये लगभग तीस दिनों के आसपास हो चुकी है। इसकी बुआई हमने लहसुन की हार्वेस्टिंग होने के बाद की थी, खेत की गहरी जुताई की थी। उसके बाद हमने बुआई से पहले खेत तैयारी में सिंगल सुपर फास्फेट, डीएपी और नाइट्रोजन खाद का प्रयोग किया था। इसके बाद हमने क्यारियाँ डाली, उनमें छिड़काव विधि से सोयाबीन की बुआई की है। जैसा कि यह वैरायटी का बीज हमने पहली बार लगाया था, जिस कारण इसकी बीज की उतनी उपलब्धता भी नहीं थी। इस कारण हमने सीड्रिल की सहायता ना लेते हुए हाथों से छिड़काव कर सोयाबीन की बुआई कर दी है। अब बात करते हैं इस वैरायटी के नाम की, तो इस वैरायटी का नाम KDS सात सौ छब्बीस है, जिसे फूले संगम के नाम से जाना जाता है। हाल ही में यह वैरायटी काफ़ी पॉपुलर हुई है। बहुत से किसान भाई इस वैरायटी को लगाना चाहते हैं, जिसके पीछे बड़ा कारण है इस वैरायटी का उत्पादन। जैसा कि नॉर्मली सोयाबीन का जो प्रति एकड़ उत्पादन आता है वो लगभग चार से पाँच क्विंटल आता है, लेकिन इस वैरायटी का उत्पादन लगभग आठ से नौ क्विंटल प्रति बीघा तक है। किसान भाइयों, हमने पहली बार इस वैरायटी का प्रैक्टिकल किया है और अब हम देखेंगे कि इस वैरायटी से वास्तव में कितना उत्पादन प्रति एकड़ या प्रति बीघा लिया जा सकता है। हमारी फसल आप देख रहे हैं लगभग एक महीने के आसपास की हो चुकी है। इसमें हम स्प्रिंकलर की सहायता से सिंचाई करते हैं। आप हमारी फसल देख पा रहे हैं, फसल एकदम हरी भरी और बढ़िया नज़र आ रही है। आगे भी आपको इस वैरायटी से संबंधित वीडियो मिलते रहेंगे, किस प्रकार की फसल होती है, कितना उत्पादन हमें मिलता है। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। नीचे कमेंट के माध्यम से अपने सुझाव हमें दे सकते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद। जय किसान।